नम्शका डी आई जी न्यूज में आप सभी का स्वागत चंद्रपूर जिले की सबसे बड़ी खबर बैंक पीड़ेत महिलाने चंद्रपूर जिला देख रेक सहकारी संस्था आफिस में की तोड़ फोड़ पिछले कुछ दिनों से चल रहे संस्थाओ के विवादों में रहे जी डी आर ओफिस मुदिलकर ने नागपुर स्थीद आनन नगरी में प्रॉपर्टी गिरवी रख कर लोन के लिए मैनेजर से मिलने पर मैनेजर ने कहा कि आपका लोन नहीं हो सकता जब तक आपका IT रिटेन लागों में नहीं हो तब तक आपको 40 लाग लोन नहीं मिल सकता मैनेजर समेथ एजेंटों की साठगाट से मुदिलकर की प्रॉपर्टी और मुदे मैडम का IT रिटेन लगा कर 40 लाग का लोन आनन नगरी बैंक से निकाला गया और यहीं नागपुर स्थित मैनेजर समेथ एजेंटों ने लोन 5 लाग का भी कमिशन लेकर मुदिलकर के बैंक खाते में भी एक भी रूपया नहीं आने के कारण पीडित महिला ने GDR आफिस में किया शिकायत की जेडियार ने पीडित महिला की शिकायत की सुनवाई नहीं करने के कारण जेडियार आफिस के चकरों से परिशान होकर पीडित महिला ने जेडियार आफिस में हंगामा किया ये क्रेण ऑने जे जे एच? आ? मुं चल्लु से धेडियार ने उे ड невोत्ति जेस मतिताक्यों महिला आले कुणि हमिला थे simply अ किया हमें आफिस तोसले जेमने आते हमें है एक आवी आएभी एडे फिरेंगी कि मांगरे कर दो अबिस्ट ने भाइदी ने गहए लगद्राट थी तुने भेस्ट न बेगां अब्ले बुद्ट किया बदा अबदा है ल्गे अबिस ने खेंगी तुने ले की किया हुआ प्लाख दूने क्या हुआ थे हुआ है ले धाय क गें मेज़ें दिखा उ माया हो यह तुह भात मी दू है कर दो लुक दो नुद layer है. нашем न यह सब सक करे को दो, घुड़ है there, nós नहीं कि उन्म पंध दो इस संद। चानल मुडलतों कि शर्वतने का भुड़ियाhof पाइसा लिए बापिस कर दो ना अरे सर अंगे नाम से लोन है इंकम टैक्स रिटर्न तीसरे के है कागा चौते के है लोन इनके नाम से है और नापपूर के अपिस ने भी आपको क्लीन चीट दे दी ना इतको दी आद बाथ बताओ मैंसे कलेक्टिया पराबल मिने अर्डिक में हैं वह मेर को पेपर, तू है कौन थे तू है कौन तू है को ने कौन तूने एख रधी अप्र पने को जवाम ने दिया और उसके बाद तूने मुझे जला के अब आक्मत्य कर लिए तो क्या करेंगे आ आपके हाथ से जो आननागरी का प्रेशा है बड़े बड़े लोगे हम दस से बारा केसे सर अननागरी के दस से बारा केसे इंगा दादा अर उसके नाम से लोन किरिंगा एंग रही है वह लगे शाया बदा अपने डाकुमेंट भेजे है आप डिसित पर अब आपको लेगे अपने क्या बड़े कर दो साजे पोस्ते बेजा जाता है फोडेशा हमको भी मालूम रहा है इतना चले इर लोग अने इतना चले बार बार जुद बोला हमने देश दिले अरे माड़े माजए इसके बास से शे अब अपने जी डाकुमेंट भेजा आपको लेगे अरे में जुदी तु जरोसे यादा शाकिर देश पर अपने क्या खाए आप न जोबिड में आपको बता होगा सर ने को पेपर सुनिये सर जो भी वेवर अपका अनननागरी सोगे ना पहिसे बाफुस कर दो क्यों भी वि हूँ जबाइं पर ने हूं को बात हो कि ना थूए हाँ ऊपने को बहुत हाम है न को आपको इन खर प्तिका नोटी ठागया पता है क्या जबेंदा क्या करों का भी को बैंक से नोटी साथा तो पाल द runners आते कालेक्टर की बखर्मिज़ा मदी जब आपने कभी कई आपको एक प्राकरन चालुआ है हैं दोल प्राकरन को क्या चालुआ सब्सक्राय दोल सब्सक्रायो है प्राकर सब्सक्राय क्या गशायो मैने के लिएके 2-7 मैने के प्रापकहुलों प्राती के 2009 उसके अनवा कुछ भी नेकिए उसमें इंगा सोच तुडिया राकुमेंट राकिर ना आप बोगी राकुमेंट नी बाता रहे ना अप तुड़ा होते हैं कुछ दो करतो अप्वी कि अप्वी फिलो मिरे पस पूफ है मैं मैं इना कुरूब की काम करती मैं रुकोंगी रुप जे अनकाइ नम्यक्रा इे मैं यह नीुक्त के ला है ज्येव जांदेशाय है है इंक्रेसाहिव वसला हो चुप्ती शुप्ती मैं हो चुप्तित के वाया डा की जुप्तो हो इडियो चुप्त्व राइक उ यह? पूना हेड़कॉर्टर से चंद्रपूर आमनागरी को ओर्डर मिले हैं कि आप कारवाई करो एक लेकर जावाई उसका दिए कारवाई के आदर आए इंको हमीकुन के यह काई नहीं है आप लेकर ठाई आप लेकर आप लेकर आप लेकर से के यह कारवाई मुने तरह लेकर भी कि आप लेकर कारवाई नहीं को अगार्य 00 यह बात आपकी बढ़ गई यह वरिफिकीशन होने तक उन लोगे ने इनको घर के जबती का नोटिस काईसे लिगा यह बात आपकी जवाब देना है आपने दो साल हो गए अभी तक के उसका एक भी जवाब नहीं दिया और सबसे पहले फस्ताफोल यह पसे ना इसके पास में कालोई प्रिंडिंग है मेरा नाम जोती मुझ्यारा मैं अभ्यांक अभ्यांक नागपूर से रहने वाली हूँ नहीं मिला तो मैं दीपक पारे के घर के सामने असोसाइट कर दो मेरा नाम शारीक परवेज इकबाल है मैं भी आनन दागरी का शिकार हो चुका हूं आनन दागरी ने मेरे दादा के प्रापोटी को लोन बता के जबती किया है चुके मेरे दादा जी की मृत्यू 2017 में होगी हुई है और इसे बार बार जो है अपने लोन से संबतित दस्तावेज मांगे है लेकिन इन्होंने अभी तक कि हमेरे को कोई दस्तावेज प्रोड्यूस नहीं किये यहां तक कि हमारी के सभी कलेक्टर में पंडिंग है और इसी बीच में इन्होंने भाके पुरी प्रापर्टी को जबती करके बेचने का प्रकरण इन्होंने की है